तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में भाई मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो vivo pro kabaddi league खेली जा रही है, इसका भाई जो दूसरे दिन का पहला मैच, यानी कि भाई बात करें अगर आज के दिन के मैच की तो भाई पहला मैच खेला जाएगा और टूर्नामेंट का भाई चौथा मैच है जो कि खेला जाएगा पटना वर्सेज पुनेरी पलटन के बीच में, पीपी पीपी पटना पायरेट्स पुनेरी पलटन है, ठीक है। तो दोनों ही टीम्स की पूरी जानकारी आपका भाई आपको यहाँ पर देने वाला है, बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है। अगर आप भाई वीडियो को गारंटी के साथ एंड तक देख लेते हो ना भाई, मैं गारंटी दे रहा हूं अगर आप इजीली इस मैच में विनिंग ना करो तो भाई आप मेरे को बोलना, ठीक है। हंड्रेड परसेंट आपका भाई आपको विनिंग करवा के देगा। बस आपको क्या करना है, आपको बस वीडियो को एंड तक देखना है और ईजिली आप यहाँ पर विनिंग करोगे। इस मैच में भाई तीन ऐसे प्लेयर है जिनका सिलेक्शन एट्टी परसेंट है और वो भाई खेलते नहीं दिखेंगे। मतलब ये मैं ये नहीं बोल रहा, लाइनअप्स आएंगी तब सबको दिख ही जाएगा भाई नहीं खेल रहे, एट्टी परसेंट चांसेस है कि वो तीनों नहीं खेलते दिखेंगे। आगे बताऊंगा कौन से प्लेयर है, लेकिन बात सिर्फ नॉलेज की होती है भाई कि यहाँ पर है ना जो आपको बड़े बड़े फैंटेसी एक्सपर्ट है वो उनको भाई कैप्टन वो इस कैप्टन करके जा रहे हैं, बट भाई कोई आपको ये नहीं बता रहा कि वो नहीं खेलेंगे तो उनकी जगह पर आप लोगे किसको और कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वो सारी चीज़ें आपका भाई आपको बताएगा, बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है और बिल्कुल ईजिली आप इस मैच में विनिंग करोगे। और बात करें उन प्लेयर्स की, उससे पहले भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, पहले एक बार मैं आपको टेलीग्राम दिखा देता हूँ। यहाँ पर भाई अगर आज के बात करें तो यहाँ पर भाई देखिए India women versus Bangladesh women ultra clean sweep match आपके भाई ने यहाँ पर दिया। उससे पहले भाई जो New Zealand women, New Zealand women से नहीं भाई, न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच में जो टी ट्वेंटी मैच था, एक तरफा विनिंग वहां पर आपको करवाई, लगातार आपको बेहतरीन विनिंग दे रहा हूं, ठीक है। वहीं अगर बात करें भाई यहां पर कबड्डी के मैचेस की, तो कल रात के रिजल्ट भाई आप यहां पर रिजल्ट देखते देखते थक जाओगे, ठीक है। आप देखना स्टार्ट करो भाई कहां से कहां तक, अगर हमारे आसपास भी कोई जीत रहा हो तो ठीक है, सारे मैच सिंगल हैंडेडली विन है, एक सिंगल कॉन्टेस्ट ऐसा नहीं है जो हमने हारा हो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए भाई, मतलब कोई यहाँ पर आप पॉइंट्स का डिफरेंस देख लीजिए पचास का, यहाँ पर फिर से देख लीजिए, मतलब कोई अपने आसपास भी नहीं था भाई। पूरे मैच में एक तरफा विनिंग आपके भाई ने करवाई है। कल तीन मैच थे, दो मैच आपको अल्ट्रा क्लीन स्वीप दिए और एक मैच हमारा एवरेज गया था। तो थर्ड मैच था ना वो थोड़ा सा एवरेज हो गया था ड्यू टू भाई वहां पर हमने एक जो प्रदीप नरवाल है उनको मतलब टीम में रखा था, बट मैंने सीवीसी नहीं बनाया था, लास्ट मिनट पे जाके वो ला सेकंड हाफ में उसने कुछ पॉइंट ज़्यादा ले लिए थे, बट फिर भी भाई मैच बहुत ही अच्छा प्रॉफिटेबल एंड हुआ हमारा, क्योंकि उससे ज़्यादा पॉइंट लिए थे सुरेंद्र गिल ने जिसको हमने वीसी कर रखा था, ठीक है। तो फ़ायदा हमें यहाँ पे हो गया। इसके अलावा भाई जो हमारे डिफेंडर थे उन्होंने गजब का परफॉर्मेंस दिया। और भाई अगेन मैं आपको बता दूँ, अगर आपको कबड्डी में विनिंग में रहना है ना तो भाई आपको विनिंग में रखेंगे डिफेंडर। यहाँ पर भाई आप देखते जाइए, ठीक है। मतलब यहाँ पर आप देखिए भाई दस हज़ार का सीधा शॉट लगाया था, ठीक है। दस हज़ार रुपये अगर मान लो आप दिन में जीत जाते हो तो भाई क्या ही हो जाएगा, आप समझ रहे हो, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो मतलब कोई हमने कॉन्टेस्ट ही नहीं आ रहा भाई। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ ये मान लीजिए कि अगर कल के तीनों मैचों को मैं सौ परसेंट में रखूँ ना तो सौ परसेंट में से भाई आपको नाइन्टी परसेंट रिजल्ट मिला है। लास्ट मैच में दस परसेंट थोड़ा सा गड़बड़ हुआ, लेकिन लॉस किसी का नहीं हुआ भाई। जिसने अगर सिंगल कॉन्टेस्ट ज्वाइन किया होगा, सिर्फ एक ही कॉन्टेस्ट, उसका या तो क्लियर विन हुआ होगा या क्लियर लॉस। बट जिसने मिनिमम पांच कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए होंगे ना, थ्री मेंबर फोर मेंबर के, हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट में उठा होगा वो बंदा। तो ये चीज़ है भाई। ऊपर आप और रिजल्ट देख सकते हो, मैं कितने रिजल्ट दिखाऊंगा यार, ये चीज़ आप देखो, ठीक है। अब अगर यहाँ पर भाई नीचे बात करें यहाँ पर मैच के बारे में, तो मैच की भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले भाई आपको बता दूं जो भी मेरी फाइनल टीम रहेगी ना वो टेलीग्राम पर ही मिलेगी। टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा भाई आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में। अगर बात करें सर्च करने की, तो आप सर्च भी करके ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम चैनल को। कैसे सर्च करना, क्या सर्च करना, वो भी मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ एक बार, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे तो भाई आपको यहाँ पर कहाँ गया भाई, मैं आपको सर्च भी करके दिखा देता हूँ भाई। यहाँ पर आपको सर्च करना है कि, अरे यार सर्च करना भाई आपको यहाँ पर केपीएम टीम ऑफिशियल। एक बार मैं आपको सर्च करके दिखा देता हूं, क्योंकि भाई बहुत सारे चैनल आपके भाई के नाम पर फेक बने हुए हैं, उनसे आपको बचना। अभी करंटली अगर बात करें तो 8.6 के की फैमिली हमारी कंप्लीट हो चुकी है भाई। आज करवा दो यार, मतलब आगे बढ़ाओ, दस हज़ार के बहुत करीब है भाई। जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं ना वो टेलीग्राम पर नहीं आया, ज्वाइन कर लीजिएगा, पैसे नहीं लगते ज्वाइन करने के, फ्री में ज्वाइन हो जाता है, ठीक है, ज्वाइन कर लीजिएगा। और कबड्डी की टीम पूरी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगी, कोई एक सिंगल पैसा आपके लिए चार्ज नहीं है, कुछ नहीं है भाई। मतलब आना है आपको, विनिंग करना है, एक तरफा यहाँ पर आप मैच विनिंग करके रिजल्ट आपके सामने, पहले रिजल्ट देखो बाद में ज्वाइन करो। अगर कोई भी बंदा भाई रिजल्ट कबड्डी के इतने सॉलिड आपको दे देना तो आके बोल देना। अब चलिए भाई बढ़ते हैं हम यहाँ पर मैच के बारे में, लेकिन उससे पहले भाई बार बार बोल रहा हूँ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, है ना। अब यहाँ पर देखिए भाई एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपको चाहिए कि भाई ये मैं आपको बताऊं ये राइट डिफेंडर है, ये राइट कॉर्नर है, ये राइट मतलब रेडर है, तो ये सारी चीज़ें है ना भाई मेरे हिसाब से आपके काम की नहीं है। आप देख लेना नाइन्टी परसेंट जो आपको फैंटेसी एक्सपर्ट मिलेंगे ना, नाइन्टी परसेंट कबड्डी के, वो आपको यही बताएंगे भाई Nitish Kumar left left cover खेलेगा, ये राइट कॉर्नर खेलेगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, होगा कुछ नहीं भाई, आपका पागल बना दिया जाएगा, ठीक है। बस मैं आपको इतना बोलना चाहूँगा, आपको बस फोकस किस पे रखना है कि भाई प्लेयर्स का परफॉर्मेंस कैसा रहा है, ठीक है। वो मैंने भाई कल भी आपने देखा यार, गुमान को कौन टैकल कर रहा था, कृष्ण डुल से ज़्यादा सामने से भाई कौन था यार दिल्ली में, हाँ संदीप डुल, कृष्ण डुल से ज़्यादा भाई संदीप डुल टैकल कर रहा था, ठीक है। तो आप देख सकते हो मतलब यहाँ पर लेफ्ट राइट का इतना मैटर नहीं करता, जिसका दिन अच्छा होता है ना वो भाई कहीं पे भी जाके लपक लेता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। पहले बात करते भाई उन तीन प्लेयर्स की जो नहीं खेलेंगे। यहाँ पर अगर बात करें तो फजल अतरचली नहीं खेलते नजर आएंगे, ईरान के भाई तीनों प्लेयर यहाँ पर आपको नहीं खेलते नजर आएंगे। अब रीजन मेरे को एग्जैक्ट नहीं पता पता बट भाई जो न्यूज़ आ रही है वो ये है, यहाँ पर तिरासी परसेंट सिलेक्शन है एम चियाने का जो नहीं खेलेंगे, ठीक है। इसके अलावा भाई मोहम्मद इस्माइल नबी बख्श नहीं खेलेंगे, मोहम्मद चियाने नहीं खेलेंगे, इसके अलावा फजल अतरचली नहीं खेलेंगे। तो ये तीनों प्लेयर फर्स्ट मैच मिस करते दिखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें, अब हम अभी के लिए मैं इन तीनों प्लेयर को ड्रॉप करके चल रहा हूँ क्लियरली, ठीक है। अगर वैसे देखा जाए तो भाई तीनों मस्ट पिक थे, तीनों के तीनों ही मस्ट पिक थे, बट अब हमें इन तीनों को ड्रॉप करना है। यहाँ पर अगर बात करें तो नीरज कुमार खेलते नजर आएंगे, सुनील खेलता नजर आएगा और दोनों भाई हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। दोनों के दोनों डिफेंडर किसी भी भाई बड़े से बड़े रेडर को भाई धराशायी करने के लिए जाने जाते हैं। और भाई पटना का जो डिफेंस है ना वो काफी गजब है, बट इनके साथ दिक्कत यह है कि जो इनके पुराने कोच थे राममेहर सिंह वो अब नहीं दिखेंगे और भाई उनका बहुत बड़ा रोल रहता था। तो भाई पहला मैच है, देखना पड़ेगा, ऑब्जर्वेशन में रखना पड़ेगा टीम को कि कैसा खेलती है। इसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें तो अगर फजल अत्राचली नहीं खेल रहा तो भाई यहाँ से सोमवीर खेलता नजर आएगा, अभिनेश नटराजन खेलता नजर आएगा, ठीक है। इसके अलावा सी साजिन यहाँ पर खेलता, सी साजिन तो नहीं खेलेगा भाई, सी साजिन नहीं, और खेलता नजर आ भी सकता भाई सी साजिन भी, ठीक है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, खेलता नजर आ सकता है। इसके अलावा भाई और तो कोई इंपॉर्टेंट दिख नहीं रहा, तो अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ से लेके जा रहा हूँ नीचे से अभिनेश नटराजन को, इससे थोड़े से क्रेडिट भी मैनेज हो जाएंगे और भाई हमारे पास प्लेयर भी, और यहाँ से सी साजिन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, अगेन मैं आपको बता दूँ, ठीक है। और इसके अलावा भाई आप यहाँ से अभिनेश नटराजन को ले सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में भाई रोहित गुलिया मेरे को इंपॉर्टेंट प्लेयर दिख रहा है। सिंपल सा एक रीजन मैं आपको देता हूँ रोहित गुलिया को मैं क्यों ट्राई कर रहा हूँ, क्योंकि भाई इसके अलावा कोई और अच्छा प्लेयर आपको यहाँ पर दिखेगा नहीं। इसके अलावा यहाँ से अगर बात करें असलम इनामदार हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में होना चाहिए, हंड्रेड एंड वन परसेंट, ठीक है। अगर यहाँ पर भाई बात करें सचिन तनवर की, तो लास्ट सीजन देखिए इसको हाइप मिली थी बंदे को लास्ट सीजन, बट परफॉर्मेंस नहीं था भाई बंदे का। सिर्फ भाई तीन या चार सुपर टेन इसने लगाए थे पूरे भाई बारह पंद्रह मैच इसने खेले थे, उसमें भाई चार सुपर टेन लगाना कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा और ट्राई आप कर सकते हो। और एक चीज़ बता दूं भाई, यहाँ से अगर आप छोटा सा रिस्क लेना चाहो ना तो सुनील को ड्रॉप करो और सीधा यहाँ से आके भाई पकड़ लो। कहाँ गया भाई, नीचे चलना पड़ेगा, मोनू गोयत, बहुत सॉरी मोहित गोयत बहुत ही गजब का प्लेयर है। लास्ट सीजन में भाई मतलब जो धमाल मचाया ना बंदे ने, काफी कमाल था। अगर स्टार्टिंग सेवन में यहाँ पर होता है ना मोहित गोयत, तो भाई आप इसे ग्रैंड लीग में जरूर कैप्टन वीसी करना। स्मॉल लीग में मैं करना चाहता हूँ बट नहीं कर पाऊंगा। सिंपल सा रीजन आपको बता देता हूँ, मैं करना तो चाहता हूँ बट कर क्यों नहीं पाऊंगा, क्योंकि भाई फिर रिस्क हो जाएगा काफी बड़ा। अभी के लिए मैं कैप्टनसी जो है ना वो अपनी लेके जाऊंगा असलम इनामदार के साथ। वीसी की अगर बात करें तो या तो भाई मैं सचिन तनवर के साथ जाऊंगा या फिर भाई यहाँ से मैं जा सकता हूँ नितेश के साथ, ठीक है। और एक चीज आपको बता दूं यार, वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए। यहां से अगर बात करें, ये भाई हेड टू हेड और थ्री मेंबर की डेमो टीम है, ठीक है। जो भी फाइनल टीम रहेगी वो टेलीग्राम पर मिलेगी। अब अगर बात करें कुछ स्पेशल ग्रैंड लीग पिक्स की, जिनको आप परफॉर्मेंस के आधार पर जज कर सकते हो, तो वो ग्रैंड लीग की पिक्स में रहेंगे भाई यहाँ पर संकेत सावंत, सोमवीर और नीचे से सी साजिन, तो भाई ये तो आपके लिए बहुत खतरनाक प्लेयर रहेगा। इसके अलावा भाई यहाँ पर और तो कोई इंपॉर्टेंट दिख नहीं रहा। आ जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। यहाँ पर अगर बात करें तो जो जादव वाला साहेब शाहजी है, बहुत ही शानदार प्लेयर है, बहुत ही ज़्यादा शानदार प्लेयर है, हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में। और या एन ओ डी एन ओ, इनका यार शायद ये नाइजीरिया से है भाई, एग्जैक्ट मेरे को याद नहीं है। लास्ट सीजन भी इन्होंने कुछ मैचेस खेले थे और फुटवर्क भाई काफ़ी कमाल का, साथ ही भाई अट्टे कट्टे हाइट, अट्टे कट्टे नहीं है बट जान बहुत है शरीर में, आपके लिए भाई जीएल ट्रंप बन सकते हैं अगर स्टार्टिंग सेवन में होते हैं। और सब्सटीट्यूट लिस्ट में होंगे तो, तो भाई फिर रिस्की पिक हो जाएंगे ग्रैंड लीग में भी। इसके अलावा यहाँ पर और तो यहाँ पर जो मोहम्मद शांतलू चियाने है ये नहीं खेलेंगे। इसके अलावा भाई मोहम्मद इस्माइल नबी बख्श भी नहीं खेलेंगे। रोहित गुलिया तो भाई इनको तो हम ट्राई करके ही चलेंगे, ठीक है। स्मॉल लीग में भी, ग्रैंड लीग में भी आपके लिए अच्छे रहेंगे, बट ग्रैंड लीग में क्यों अच्छे नहीं रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये मैं डिफरेंशियल पिक्स बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है आपको इन प्लेयर्स को लेकर ही टीम बना लेनी है सारी, नहीं भाई आप टीम बनाओ, जो मैंने स्मॉल लीग की टीम दी है ना उसमें एक एक दो दो प्लेयर ये आपको चेंज करने हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर आपके लिए पंकज मोहिते एक बहुत बड़ा डिफरेंशियल पिक्स रहेगा। सुगेश हेगड़े भाई ठीक ठाक सा प्लेयर है, स्टार्टिंग सेवन में रहेगा जरूर, बट भाई इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। हाँ हो सकता है सचिन तंवर का दिन बहुत ही ज़्यादा खराब हो, उस कंडीशन में भाई सुगेश हेगड़े आपके लिए अच्छा रहेगा, अदरवाइज भाई इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। और अगर भाई सचिन तंवर बाई चांस मान लो परफॉर्मेंस ना भी दे तो यहाँ पर पटना की तरफ से जो सेकंड रेडर रहेगा ना वो यहाँ से रोहित गुलिया के ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं, जो मेरे को मतलब लग रहा है यंगस्टर के ऊपर टीम इन्वेस्ट कर रही है और पूरी की पूरी यंग टीम के साथ उतरते हैं। लास्ट सीजन बिल्कुल नई टीम के साथ उतरे थे, प्रदीप को रिलीज किया था, और इस सीजन भी भाई यहाँ पर बिल्कुल नई टीम है, तो भाई रोहित गुलिया के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं, ठीक है। अब अगर भाई बात करें स्मॉल लीग की टीम के प्रीव्यू की तो वो आप देख सकते हो, जो भी मेरी फाइनल टीम रहेगी ना मेरे भाई टेलीग्राम पर मिलेगी। और लास्ट सीजन भी आपको जैकपॉट विनिंग करवाई थी, इस मैच के इस सीजन के पहले दिन भी आपको जैकपॉट विनिंग करवाई और आज का दिन भी जैकपॉट रहेगा। तो पहली वीडियो आपके लिए मैंने बना दी है, ये आपको मिल जाएगी ऑलमोस्ट भाई साढ़े पाँच बजे तक। तो वीडियो जब भी मिले वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा, वीडियो का कोई भी पार्ट आपको स्किप नहीं करना है, अदरवाइज इसमें आपका ही लॉस रहेगा। बट अगर वीडियो एंड तक देखते हो तो गारंटी के साथ हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट में भी रहोगे। तो जल्दी से आ जाइए भाई टेलीग्राम चैनल पर, टेलीग्राम चैनल पर फाइनल टीम मिलेगी। मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर। पाँच या छह ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन आपको देने की ट्राई करूंगा और स्मॉल लीग की तो भाई पूरी टीम ही आपको दूंगा, ठीक है। तो बस दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। तो मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।